तो जैसे ही हम ये करेंगे तो देखेंगे कि कुछ देर बाद वो माचिस की जो तीली होगी ना, वो आग पकड़ लेगी। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप बच्चों? आज हम लाइट चैप्टर का सेकंड लेक्चर पढ़ने वाले हैं, जिसके अंदर हम पढ़ेंगे spherical mirrors के बारे में and image formed by spherical mirrors. बच्चों, ये एक ऐसा टॉपिक है जिससे चाहे आपकी सब्जेक्टिव एग्जाम हो या ऑब्जेक्टिव एग्जाम हो, दोनों के अंदर गारंटीड क्वेश्चन आता ही आता है। और इस टॉपिक में अधिकतर बच्चे कुछ ऐसी छोटी-छोटी गलतियां कर आते हैं जिसके कारण इसके सिंपल क्वेश्चन भी टफ बन जाते हैं। तो बच्चों, आज हम इस टॉपिक को ऐसी ट्रिक्स की मदद से पढ़ने वाले हैं ताकि हम इसको कभी भी नहीं भूल पाएंगे। ठीक है, तो बच्चों स्टार्ट करते हैं हमारा सेकेंड लेक्चर, जिसका नाम है spherical mirrors and image formed by spherical mirrors. तो आइए बच्चों स्टार्ट करते हैं spherical mirrors के बारे में। बच्चों, अगर बात आई है spherical mirror की, तो इसके अंदर हमको एक वर्ड क्लियर दिख रहा है, स्फेयर। तो सबसे पहले हमने क्या किया, दो स्फेयर ले लिए। ठीक है, अच्छा, अब हमने क्या किया, जो पहला स्फेयर है उसका इतना भाग काट लिया। ठीक है, यहां से ऐसा इसको कट कर दिया। ओके, तो हमारे पास इतना भाग बचा। ठीक, अच्छा, अब हमने इतने भाग को क्या किया, ऐसे बाहर से पेंट कर दिया, इस तरह से इसको पेंट कर दिया। ठीक है, अब ये ग्लास का हमारा स्फेयर है, इसको हमने इधर से पेंट कर दिया तो इधर से हमको शाइनी सरफेस दिखेगा, हमको इधर से हमारी शक्ल दिखेगी। अच्छा, अब दूसरे स्फेयर में हमने क्या किया, इस तरह का स्फेयर था उसको यहां से ऐसे कट कर दिया। ठीक है, ऐसे इसको कट कर दिया और इस पार्ट को हमने क्या कर दिया, पेंट कर दिया। ओके, इस पार्ट को हमने क्या कर दिया, पेंट कर दिया। तो इसमें शाइनी सरफेस कौन सा है, ये वाला। ओके, तो ये वाला हमारा जो मिरर हो गया, ये हो गया हमारा concave mirror, और ये वाला मिरर हो जाता है हमारा कॉन्वेक्स मिरर। ठीक है, अब बच्चों कौन सा कॉनकेव होता है, कौन सा कॉन्वेक्स होता है, इसको याद करने का एक सिंपल सा ट्रिक होता है कि भाई देख, यहां पे शाइनी सरफेस कहां पर है, ये गुफा के अंदर है, देखो ये गुफा दिख रही है, यहां पर शाइनी सरफेस है। ठीक, तो केव का मतलब क्या होता है, गुफा होता है। ठीक है, तो जहां पर गुफा वाला सरफेस शाइनी हो उसको हम बोलते हैं concave mirror. ठीक है, और दूसरा वाला कौन सा हो जाएगा हमारा कॉन्वेक्स मिरर। ठीक, अब बच्चों ये हमारा जो पूरा स्फेयर है तो इसका कुछ ना कुछ सेंटर होगा, कुछ ना कुछ सेंटर होगा, तो इसको हम कहते हैं सेंटर ऑफ कर्वेचर। क्या कहते हैं, सेंटर ऑफ कर्वेचर। ठीक इसी तरह कॉन्वेक्स का भी होगा, एक ये सेंटर होगा, इसको हम कहते हैं सेंटर ऑफ कर्वेचर। अच्छा ठीक है, अब देखो मान लो कि ये, ये जो हमारा मिरर है, इसका ये जो इतना पार्ट है मिरर, इसका जो कुछ ना कुछ सेंटर होगा, ठीक है, इस मिरर का भी कुछ ना कुछ सेंटर होगा। ठीक ऐसे ही इस मिरर का भी कुछ ना कुछ सेंटर होगा। ठीक है, तो इसको हम कह देते हैं पोल। क्या कहते हैं? पोल। क्या कहते हैं? पोल। इसकी सारी डेफिनेशंस आपको इधर मिल रही होगी। ठीक है, इसको हम क्या कह देंगे? पोल। हमारा ये जो मिरर है इसका जो सेंटर होगा इसको हम कह देंगे पोल। वैसे ही कॉन्वेक्स में भी ये जो मिरर है इसका जो सेंटर होगा इसको हम कह देंगे पोल। अच्छा, अब ये पोल और सेंटर ऑफ कर्वेचर को एक लाइन जोड़ रही होगी, ठीक है, एक लाइन जोड़ रही होगी, इसको हम कहते हैं, इसको हम कहते हैं प्रिंसिपल एक्सिस। वो लाइन जो सेंटर ऑफ कर्वेचर और पोल को जोड़ रही है इसको हम कहते हैं प्रिंसिपल एक्सिस। ठीक है भाई, बढ़िया भाई, मजा आ गया भाई। अच्छा देखो, पोल से सेंटर ऑफ कर्वेचर का जो डिस्टेंस है, देखो ये वाला जो डिस्टेंस है, ठीक है, इसको क्या होगा, ये इस स्फीयर का रेडियस होगा, इस स्फीयर का रेडियस है, ठीक है, तो इसको हम कहते हैं रेडियस ऑफ कर्वेचर। क्या कहते हैं? रेडियस ऑफ कर्वेचर। मतलब जिस स्फीयर से ये मिरर लिया गया है उसका जो रेडियस होगा वो हम कहते हैं रेडियस ऑफ कर्वेचर। या पोल और सेंटर ऑफ कर्वेचर के बीच का जो दूरी होती है इसको हम कहते हैं रेडियस ऑफ कर्वेचर। ठीक है, अच्छा, हमारा सेंटर ऑफ कर्वेचर हो गया, रेडियस ऑफ कर्वेचर हो गया, पोल हो गया, प्रिंसिपल एक्सिस हो गया। अब हमारा बचता है फोकस। ठीक, अगर कोई लाइट रे प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आ रही है, ठीक है, प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आ रही है, तो इससे टकराने के बाद वो एक पॉइंट से पास होती है, एक पॉइंट से पास होती है, ठीक है, जो कि प्रिंसिपल एक्सिस पर पॉइंट होता है, उसको हम कह देते हैं फोकस। ठीक है, ऐसी हर रे जो भी पैरेलल आएगी वो इस ही पॉइंट से पास कर रही होगी। ठीक है, अच्छा, सेम इसी तरह यहां भी अगर कोई लाइट रे प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आती है तो वो हमको इस तरह से दिखती है कि वो कहां से आ रही है, फोकस से, तो ये हमारा हो जाता है फोकस। अच्छा, अब बच्चों जो हमारा फोकस और पोल के बीच का डिस्टेंस होता है, ठीक है, ये से यहां तक का जो डिस्टेंस होता है ना, ये वाला, ठीक है, इसको हम बोलते हैं फोकल लेंथ। क्या बोलते हैं? स्मॉल एफ से डिफाइन करते हैं फोकल लेंथ। ठीक, ये हमने दोनों मिरर को समझा और उसके बारे में centre of curvature, pole, focus, radius of curvature और फोकस के बारे में जान लिया। अच्छा, अब आपको एक और इंटरेस्टिंग चीज बताता हूं मैं कि जो हमारा रेडियस ऑफ कर्वेचर होता है ना, जो रेडियस ऑफ कर्वेचर होता है ना, ये क्या होता है? Twice of focal length. क्या होता है? Twice of focal length. मतलब ये जो होगा ये क्या होगा, इसका डबल होगा। या हम ऐसा लिख लो, जो हमारा फोकल लेंथ होता है वो रेडियस ऑफ कर्वेचर का आधा होता है, ठीक है, ऐसा बोल दो। ठीक, तो ये रेडियस ऑफ कर्वेचर इसका आधा हमारा होता है फोकल लेंथ। या तो ये याद कर लो या तो ये, एक ही बात है। ठीक है बच्चों, अब हम पढ़ते हैं कि जो हमारा concave mirror है, ये हमने पीछे concave mirror बनाया है, ठीक। जब ये concave mirror इमेज बनाता है, ठीक, तो हमको इमेज फॉर्मेशन के लिए कुछ रूल्स पढ़ने हैं, ठीक। तो हम सिंपल सिंपल से चार रूल पढ़ते हैं, उससे हमारी सारी की सारी इमेज बनती जाएगी, ठीक। पहला रूल कहता है कि अगर कोई लाइट रे क्या होता है, प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आती है, ठीक है, ये हमारा प्रिंसिपल एक्सिस है, इसके अगर पैरेलल कोई लाइट रे आती है तो वो रिफ्लेक्शन के बाद क्या होता है, वो एक पॉइंट से पास होती है, उसको हम कहते हैं फोकस, ठीक। ये प्रिंसिपल एक्सिस के फोकस से पास होती है, ठीक। मतलब अगर कोई लाइट रे पैरेलल आ रही है तो वो रिफ्लेक्शन के बाद कहां से पास होगी, फोकस से पास होगी, ठीक। सिमिलरली अगर कोई लाइट रे ऐसे आ रही है कि वो फोकस से पास होकर जा रही है, फिर इस मिरर पर इंसिडेंट हो रही है, तो आफ्टर रिफ्लेक्शन वो क्या होगा, पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस, ठीक है। अगर कोई लाइट रे फोकस से पास होकर इंसिडेंट हो रही है तो वो आफ्टर रिफ्लेक्शन क्या होगी, पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस। अच्छा, अगर कोई लाइट रे पोल पर गिर रही है, कहां गिर रही है, पोल पर गिर रही है, तो वो सेम एंगल बनाकर, सेम एंगल बनाकर, angle I equal to angle R बनाकर रिफ्लेक्ट हो जाएगी। कोई दिक्कत? ठीक। अब चौथा पॉइंट है कि अगर कोई light ray centre of curvature से पास होकर जा रही है, ठीक, मतलब सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास होकर फिर मिरर पर इंसिडेंट हो रही है, तो वो क्या करेगी, अपने पाथ को रिट्रेस करेगी, सेम पाथ पे वो वापस आ जाएगी। कोई दिक्कत? ठीक है बच्चों, अब हम पढ़ने वाले हैं कि image formed by concave mirror, ठीक, कि concave mirror कैसी कैसी इमेजेस बनाता है, ठीक। अच्छा भाई, ठीक, अब हमने ऑब्जेक्ट, जो पहला केस है उसमें ऑब्जेक्ट को रख दिया कहां, इन्फिनिटी पे, ठीक है बच्चों। बच्चों जब भी हम किसी ऑब्जेक्ट को इन्फिनिटी पर रखते हैं ना, तो उससे जो लाइट रेज आ रही होती है वो कैसी आती है, पैरेलल आती है। कैसी आती है, पैरेलल आती है, ठीक है। देखते हैं जो आपकी लाइट रेज वो कुछ इस तरह से आएगी, ऐसी पैरेलल आई, ओके। जब लाइट रेज पैरेलल आती है तो हमने एक रूल पढ़ा था कि कोई भी लाइट रे अगर पैरेलल आती है तो आफ्टर रिफ्लेक्शन वो कहां से पास होती है, फोकस से पास होती है। कहां से पास हुई, फोकस से। सेम एक और रे ऐसी ले लो, ठीक है, एक और रे ऐसी ले लो, तो हमारी इमेज देखो कहां पर बनी, ये दोनों रेस, ठीक है, इससे टकराई, टकराने के बाद ये इसकी रिफ्लेक्टेड रे और ये इसकी रिफ्लेक्टेड रे, टकराने के बाद ये सब कहां मीट कर रही है, फोकस पे। और जहां पर आफ्टर रिफ्लेक्शन रेज मीट करती है उसको हम क्या कहते हैं, इमेज। तो इमेज देखो यहां पर इतना बड़ा ऑब्जेक्ट होगा या इतना बड़ा इनफाइनाइटली लार्ज ऑब्जेक्ट होगा, उससे रेज आई, टकराने के बाद कहां पर मिली, फोकस पे। तो इमेज कहां पर बनी, एट focus, at focus कहां बनी? एट फोकस। ओके ठीक, देखो ऑब्जेक्ट बड़ा था, बहुत छोटी इमेज बनी, तो इमेज कैसी बनती है? हाईली डिमिनिश्ड। क्या लिख देंगे? Highly diminished, highly diminished. और देखो, देखो ये लाइट रेस इससे टकराने के बाद रियल में यहां पर मिल रही है, भाई रियल में यहां पर मिल रही है, तो इसको हम बोलते हैं रियल इमेज। क्या बोलते हैं? Real image. और साथ में जो इमेज रियल होती है वो क्या होती है? इन्वर्टेड भी होती है। ठीक है, अच्छा मतलब अगर हम यहाँ फोकस पर स्क्रीन लगा देंगे ना तो हमारी जो भी ऑब्जेक्ट होगा उसकी यहाँ पर इमेज आ जाएगी। अच्छा बच्चों, आप एक इसका एक्सपेरिमेंट भी कर सकते हैं कि क्या करो, एक concave mirror ले लो, ठीक है, और उसके फोकस पर अपनी माचिस की तीली रख दो, ठीक, और सन से जो लाइट रेज आ रहा होगा उसको ऐसे शिफ्ट करो, ठीक है, ऐसे रखो इस मिरर को कि सारी की सारी लाइट रेज इससे टकराने के बाद इस फोकस पर जाए, ठीक है। तो जैसे ही हम ये करेंगे तो देखेंगे कि कुछ देर बाद वो माचिस की जो तीली होगी ना वो आग पकड़ लेगी, ठीक है, वो आग पकड़ लेगी। माचिस की जगह आप पेपर भी रख सकते हो, वो भी थोड़ी देर बाद जलने लग जाएगा, ठीक है। अब हम आते हैं हमारे सेकंड केस पर, जहां पर ऑब्जेक्ट हमने कहां रखा है? बियॉन्ड सी, सी के पीछे। अच्छा देखो क्या होगा, सी के पीछे ऑब्जेक्ट रखा है, एक रे सिंपल से कैसे ले आओ, पैरेलल ले आओ, ठीक। आफ्टर रिफ्लेक्शन ये कहां से जाएगी? फोकस से जाएगी, ये चलेगी फोकस से। चलो भाई ये तो बहुत बढ़िया हो गया। अच्छा अब क्या करो, एक लाइट रे को कैसे इंसिडेंट कराओ, फोकस से पास करा दो, ऐसे फोकस से पास करें। आफ्टर रिफ्लेक्शन क्या होगा, रूल नंबर टू से कि ये क्या हो जाएगी, पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस। क्या हो जाएगी, पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस। अब देखो, अब देखो कि ये मेरी बन गई इमेज, क्या बन गई मेरी, ये देखो मेरी इमेज बन गई। देखो यहाँ पर रेज रियल में मीट कर रही है, यहाँ पे रेज देखो रिफ्लेक्शन के बाद यहाँ पर मीट कर रही है, तो मेरी यहाँ पर क्या बन गई, इमेज बन गई। तो इमेज कहाँ बनी, between, between C and F, centre of curvature और फोकस के बीच में बनी, ठीक है। देखो ऑब्जेक्ट मेरा इतना बड़ा है और इमेज मेरी इतनी सी बनी, तो क्या लिखेंगे, डिमिनिश्ड या स्मॉल साइज, क्या लिख देंगे, डिमिनिश्ड, ठीक है। अच्छा इसके बाद देखो रेज यहां पर रियल में मिल रही है, इसके बाद देखो रेज यहां पर रियल में मिल रही है, तो ये क्या हो जाएगी, रियल। कैसी इमेज हो गई, रियल, और रियल है तो क्या होगी, इन्वर्टेड। देखते को दिखेगा भी इन्वर्टेड। देख ऑब्जेक्ट ऐसा खड़ा है, एरो ऊपर है, देख इमेज कैसी है, उल्टी है। इन्वर्टेड का मतलब क्या होता है, उल्टी इमेज, ठीक है बच्चों। अब हमारा नेक्स्ट केस है जहां पर ऑब्जेक्ट रखा है सेंटर ऑफ कर्वेचर के ऊपर, मतलब ये हमारा रखा है ऑब्जेक्ट। तो क्या करो, सेम एक लाइट रे कैसी पैरेलल मार दो, ठीक है, और उसको कहां से पास करा दो, फोकस से, ठीक है।
ठीक है, ये कहां से पास हो गई, फोकस से। अच्छा, अब एक लाइट रे को क्या करो, फोकस से पास कराओ, ठीक है, तो आफ्टर रिफ्लेक्शन ये कैसे जाएगी, पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस। कैसे जाएगी, पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस। देख ऐसे लाइट रे आई, पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस गई, कुछ इस तरह से आ गई, ठीक है। तो हमारी देख रेस कहां पर मिल रही है, सेंटर ऑफ कर्वेचर। देख कहां पर मिली रेस, कहां पर मिल रही है, देख ये बनी हमारी इमेज, ठीक है, ये बनी इमेज। तो कैसी बनी, देख इतना बड़ा ऑब्जेक्ट सेम साइज की इमेज, ठीक, कहां बनी, centre of curvature at C. कहां बनी इमेज, एट सी, ठीक है। देख सेम साइज की बनी, क्या लिख देंगे, सेम साइज, ओके ओके, ठीक है। इसके बाद कैसी बनी, देख लाइट रेस जो इसकी रिफ्लेक्टेड रे है वो रियल में मीट कर रही है, कैसी कर रही है, रियल में मीट कर रही है यहाँ पे, तो इमेज कैसी बनी, रियल। और देख ऑब्जेक्ट हमारा ऐसा सीधे है और इमेज कैसे उल्टी बनी, देख नीचे एरो आ रहा है, ऊपर ऊपर एरो है, तो कैसी बनी, इन्वर्टेड। कैसी बनी, इन्वर्टेड, ठीक है। अच्छा बच्चों, अब हमारा नेक्स्ट केस देखते हैं जिसके अंदर हमारा ऑब्जेक्ट कहां पर रखा है, सेंटर ऑफ कर्वेचर और फोकस के बीच में, ठीक। तो सिंपल जो हमने रूल सीखे हैं उससे इमेज बनाएंगे। देख पहले लाइट रे कैसे गई, parallel to principal axis, after reflection कहां से पास होगी, फोकस से, ऐसे पास हो गई, ठीक। दूसरी लाइट रे क्या होगी हमारी, ऐसे जाएगी फोकस पे, ठीक, और आफ्टर रिफ्लेक्शन क्या होगी, पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस। तो देखो इमेज कहां बनी, कहां बनी, सी के पीछे, सी के पीछे, मतलब बियॉन्ड सी। कहां बनी, बियॉन्ड सी, ठीक है। अच्छा, ऑब्जेक्ट हमारा इत्तू सा है, इमेज हमारी इतनी बड़ी है, तो क्या लिख देंगे, एनलार्ज्ड। क्या लिखेंगे, एनलार्ज्ड, ठीक है, एनलार्ज्ड, बड़ी इमेज बनी है, ठीक है। और देख रिफ्लेक्शन के बाद लाइट रेज रियल में यहां पर मिल रही है, रियल में मिल रही है, और साथ में हमारा ऑब्जेक्ट ऐसा है और इमेज देख उल्टी हो गई, इमेज क्या हो गई, उल्टी। तो इमेज कैसी बन गई हमारी, एक रियल और इन्वर्टेड, ठीक है, रियल और इन्वर्टेड। ये चार चीजें हमने देख ली बच्चों। अब हमारा नेक्स्ट केस है कि ऑब्जेक्ट हमारा कहां पर रखा होगा, है, फोकस पे। कहां पर रखा है, फोकस पे। अब हमको क्या निकालना है, इमेज, ठीक है। तो भाई जो हमने रूल सीखा है same as it is follow करो। एक लाइट रे क्या डाल दो, पैरेलल, आफ्टर रिफ्लेक्शन कहां से पास होगी, फोकस से, ये पास करा दी हमने, कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा, एक और रूल हमने पढ़ा था, अगर कोई लाइट रे कहां पर जाती है, पोल पर जाती है, तो आफ्टर रिफ्लेक्शन वो कुछ इस तरह से जाने लग जाती है, ठीक। अब ये दोनों कैसी दिख रही है, parallel light rays, parallel light rays, ये कहीं इन्फिनिटी पर जाकर मिलेगी। कहां पर जाकर मिलेगी, इन्फिनिटी पर। और इन्फिनिटी पर जहां पर जाकर मिलेगी तो ऐसी बहुत बड़ी सी इमेज बनेगी, बहुत बड़ी सी इमेज बनेगी। अच्छा, और इमेज बनी कहां, एट इन्फिनिटी। देख पैरेलल पैरेलल लाइंस कहां मिलती है, इन्फिनिटी पे, तो इमेज कहां बनी हमारी, एट इन्फिनिटी, ओके, ठीक। अच्छा, और कैसी बनी, बहुत बड़ी, तो हाईली एनलार्ज। क्या लिखेंगे, हाईली एनलार्ज्ड, ठीक है। अच्छा, इसके बाद क्या लिखेंगे हम, देख इसके बाद क्या आएगा, रियल और इन्वर्टेड। कैसी बनी, रियल और इन्वर्टेड, ठीक। अच्छा देख रियल और इन्वर्टेड ही बनेगी, इतनी दूर पर जाएगी तो रेज रियल में ही मीट कर रही होगी इन्फिनिटी पे। अच्छा ठीक है बच्चों, अब हमारा आखिरी केस है concave mirror का, जहां पर ऑब्जेक्ट कहां पर रखा हुआ है, बिटवीन फोकस और पोल के बीच में, ठीक, पोल और फोकस के बीच में हमारा ऑब्जेक्ट रखा है। तो चलिए इमेज बनाने की कोशिश करते हैं। देखो ऐसा हमारी रेज गई, आफ्टर रिफ्लेक्शन कहां से पास होगी, ये हमारा फोकस से पास हुई। अच्छा ठीक है, इस तरह से आएगी, ओके। अब देख ये हमारी कोई लाइट रे कहां पर, पोल पर जाएगी, ऐसे गई, आफ्टर रिफ्लेक्शन कुछ ऐसे पास होगी, तो देख इसको लाइट रे ऐसे जाएगी, ठीक, इसको पीछे हम एक्सटेंड कर दें तो क्या होगा, ये मेरी कुछ इस तरह से इमेज बन रही है, कुछ इस तरह से इमेज बन रही है, ठीक है। अच्छा, मतलब मेरा ऑब्जेक्ट जब फोकस और पोल के बीच में रहा तो इमेज किधर बनेगी, इस साइड बन रही है, क्योंकि इधर तो ये ऐसे एक्सपांड होते होते जा रही है, एक लाइट रे इधर जा रही है, दूसरी इधर जा रही है, ठीक। तो इसको हमने देखा तो इधर पीछे वो मीट करते हुए हमको दिख रही है, ठीक। तो हमारी इमेज कहां बनी, मिरर के पीछे, मतलब बिहाइंड द मिरर। क्या बोलेंगे, बिहाइंड द मिरर, ठीक है, बिहाइंड द मिरर। अच्छा ठीक, ठीक है। तो ये कैसी इमेज होती है, virtual. कैसी होती है, virtual. और देख ऑब्जेक्ट हमारा कितना छोटा सा है, इमेज कितना बड़ी है, ठीक है। हमको ऐसा लग रहा है कि रेज यहां पर मिल रही होगी, तो हमारी इमेज कैसी है, virtual. अच्छा, ऑब्जेक्ट हमारा छोटा सा है, इमेज हमारी बड़ी है, तो हम क्या लिखेंगे, virtual इमेज। क्या लिखेंगे, virtual. और देख सीधी बनी है, ऑब्जेक्ट भी सीधा, इमेज भी सीधा, इरेक्ट, साथ में लार्ज, क्या लिखेंगे, एनलार्ज्ड, ठीक बच्चों। जो concave mirror वाला केस था, ठीक है, पूरे के पूरे छह केस हमने देखे, उसमें सबसे इंपॉर्टेंट जो केस है वो ये वाला है, ठीक है। ये कहां पर यूज आता है, क्या आप बता सकते हैं? ये सबसे बड़ा यूज इसका होता है, डेंटिस्ट यूज करते हैं। हमारे दांत में, ठीक है, मुंह के अंदर एक ही वो ऐसा छोटा सा चम्मच जैसा लेके जाता है, इसका जो चम्मच रहता है ना, यहां पर रहता है concave mirror. ये यहां पर हमारी मान लो कुछ भी टीथ में प्रॉब्लम है तो उसकी क्या करता है, ये बड़ी इमेज बना के देता है। देखो इतनी बड़ी इमेज बना के दे दी, ठीक है। तो एक इसका यूज क्या है, कौन यूज करता है, डेंटिस्ट। कौन यूज करता है, डेंटिस्ट, ठीक। और concave mirror के और क्या यूज है, कहां पर यूज होता है ये, एज अ स्पॉटलाइट। क्या होता है, स्पॉटलाइट, ठीक है, स्पॉटलाइट में यूज होता है, ओके।
हमारे गाड़ी के हेडलाइट या टॉर्च में यूज होता है, ठीक है, टॉर्च में यूज होता है, गाड़ी के हेडलाइट में यूज होता है, ठीक है। बच्चों अभी हमने concave mirror की इमेज फॉर्मेशन देखी, ठीक। अब हम देखते हैं कि जो हमारे कॉन्वेक्स मिरर होते हैं इसके अंदर कौन-कौन से रूल्स हैं इमेज बनाने वाले, ठीक है। अच्छा देखिए, पहला रूल कहता है अगर कोई लाइट रे प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आती है, प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आती है तो आफ्टर रिफ्लेक्शन वो हमको ऐसी लगेगी कि वो कहां से आ रही है, फोकस से आ रही है। देखो इससे टकराने के बाद इधर गई तो क्या लगेगा कि वो फोकस से आ रही है, ठीक। सेकेंड रूल है कि अगर कोई लाइट रे ऐसी आ रही है कि वो फोकस पर इंसिडेंट कर रही हो, ठीक, हमको ऐसा लगे कि वो फोकस पर इंसिडेंट करेगी, ठीक है, लेकिन इस मिरर के कारण अंदर तो नहीं जा सकती, तो ये क्या हो जाएगी, after reflection parallel to principal axis. देखो अगला वाला, अगर कोई लाइट रे पोल पर जाके गिरती है, कहां पर, पोल पर, तो सेम एंगल बनाकर वो ऐसी रिफ्लेक्ट हो जाएगी। और चौथा रूल है कि अगर कोई लाइट रे हमको ऐसी लगती है कि वो सेंटर ऑफ कर्वेचर की तरफ जा रही है, तो आफ्टर रिफ्लेक्शन वो क्या करता है, रिट्रेसेस इट्स पाथ, अपने पाथ की तरफ वापस चले आता है, जिस रास्ते आया था उसी रास्ते वापस चले जाएगा। कोई दिक्कत यहां तक बच्चों? अब हम देखते हैं image formed by convex mirror, ठीक है। अच्छा देखो, पहला केस है कि जिसके अंदर ऑब्जेक्ट हमारा रखा हुआ है कहां, इंफिनिटी पे, तो इंफिनिटी से लाइट रेस कैसी आती है, पैरेलल आती है। कैसी आती है, पैरेलल आती है। तो आफ्टर रिफ्लेक्शन हमको क्या लगेगा कि ये कहां से आ रही है, किसी एक पर्टिकुलर पॉइंट सर आ रही है, जिसको हम कहते हैं फोकस, जिसको हम कहते हैं फोकस। जब इन रिफ्लेक्टेड रे को वापस हम अंदर लेकर जाएंगे तो वो ऐसा फोकस पर मीट कर रही होगी, तो हमारी जो इमेज है वो कहां बनी, एट फोकस। और देखो एकदम पॉइंट साइज की बनी, तो लिखेंगे हाईली, हाईली डिमिनिश्ड। क्या लिखेंगे, हाईली, हाईली डिमिनिश्ड या पॉइंट साइज, कुछ भी लिख दो, ठीक। मिरर के अंदर इमेज बन रही है, मिरर के अंदर इमेज बन रही है, तो ये कैसी इमेज होती है, virtual. कैसी इमेज हो गई, virtual. और दूसरा virtual कैसी होती है, इरेक्ट। कैसी हो गई, इरेक्ट। virtual और इरेक्ट, ठीक। अगर हम मिरर के अंदर स्क्रीन लेके चले जाएंगे तो क्या स्क्रीन पर कोई इमेज आएगी, नहीं आएगी। तो हमारी इमेज कैसी बनी, virtual, ठीक है। अच्छा चलो नेक्स्ट केस पर चलते हैं। कॉन्वेक्स मिरर का जो सेकंड केस है, अब इसकी बात करते हैं। मतलब ऑब्जेक्ट पोल और इंफिनिटी के बीच में कहीं भी रखा हो, या बोलो इन फ्रंट ऑफ मिरर रखा है, ठीक। तो क्या करो, एक लाइट रे ऐसा ऑब्जेक्ट रखा है, एक लाइट रे ऐसे आएगी, ठीक है भाई। इससे क्या क्या ऐसा रिफ्लेक्ट होके भाग जाएगी, भाग गई। ये आ गया हमारा क्या, फोकस। क्या आ गया, फोकस। अच्छा ठीक, एक लाइट रे यहां से डाल दो पोल के ऊपर, ये गई, ऐसा रिफ्लेक्ट होके इधर आ गई, तो ये इसके ऐसा पीछे गया, ये आ गई हमारी इमेज। कहां आ गई इमेज? अंदर आ गई। देख ये रही हमारी इमेज, यहां बन रही है इमेज। अच्छा, ऑब्जेक्ट हमारा इतना बड़ा, इमेज इतनी सी, ठीक। इमेज कहां बनी? पोल और फोकस के बीच में। अच्छा, ऑब्जेक्ट भी सीधा, इमेज भी सीधी। अच्छा, अब हम मिरर के अंदर तो स्क्रीन लेकर नहीं जा सकते, हमको ऐसा लग रहा है ना कि इमेज अंदर है, लेकिन रियल में अगर हम कांच के पीछे जाएंगे तो हमको कुछ दिखाई देगा? अगर हमने कांच के पीछे स्क्रीन लगा दी तो कुछ दिखाई देगा? तो इमेज कैसी है? virtual. तो हमने क्या लिखा? इमेज कहां बनी? Between pole and focus. दूसरा कैसी बनी? स्मॉल इन साइज। कैसी बनी? स्मॉल इन साइज, ठीक। दूसरी बात देखो क्या है, कैसी है? virtual. कैसी है? virtual. और कैसी है? इरेक्ट। virtual और इरेक्ट। क्या आप लोगों को यहां तक की बातें समझ में आ चुकी है? तो बच्चों यहां पर हमारा इमेज फॉर्मेशन खत्म होता है, ठीक। अब इससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस हैं, ठीक है, बहुत सारे क्वेश्चंस हैं जो कि मतलब इंपॉर्टेंट भी हैं और बहुत ज्यादा बार पूछे भी गए हैं, ठीक है। तो वो सारे के सारे क्वेश्चंस के लिए मैंने क्या किया है कि आपको एक अलग से वीडियो बनाकर मैं प्रोवाइड करा दूंगा, ताकि हमारा लेक्चर छोटे-छोटे भी रहे, ठीक है, और आप उनको अच्छे से समझ भी पाएं। क्योंकि हर एक बच्चे की एक टेंडेंसी होती है कि वो 30 टू 40 मिनट्स तक बहुत ज़्यादा कंसंट्रेशन के साथ पढ़ सकता है, ठीक। अगर उससे बड़ा मैं लेक्चर अगर बना भी देता हूं तो आप उसको गेन उतने अच्छे से नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो हमने अभी रे डायग्राम सीखा है, इस रे डायग्राम को अपनी कॉपी में खुद से बार-बार बनाकर देखो, ठीक, क्योंकि यहां से क्वेश्चन 110% आपकी किसी भी एग्जाम में आएगा। तो बच्चों जल्द ही मिलते हैं नए लेक्चर के साथ, तब तक के लिए पढ़ते रहें, डाउट पूछते रहें और देखते रहें DiGiShala.